Hindi Madhyam Ki Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम NCERT के कक्षा 9वीं के गणित के अध्याय 10 वृत्त की प्रमेय 10.4 को सिद्ध करेंगे। प्रमेय 10.4, प्रमेय 10.4 जो है प्रमेय 10.3 का विलोम है। तो प्रमेय 10.4 क्या कहती है? एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। ठीक है, तो जो हमें दिया गया पहले से समझ लेते हैं। ए बी एक जीवा है, ठीक है, और वृत्त का केंद्र क्या है? ओ है। तो वृत्त के केंद्र ओ से जीवा ए को, जीवा ए बी को समद्विभाजित करने के लिए एक रेखा खींच दी हमने ओ एम, जो कि जीवा ए बी को समद्विभाजित करती है, मतलब दो बराबर भागों में बांटती है। तो इसका मतलब क्या हुआ, एम ए और एम बी आपस में बराबर होंगे। ठीक है, तो हमें प्रमेय में क्या सिद्ध करना है कि जो ओ एम है वो ए बी पर लंब है। ठीक है, क्योंकि प्रमेय क्या कहती है, वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। तो ये जो रेखा खींची है ओ एम, ठीक है, ये रेखा जीवा ए बी पर क्या होगी, लंब होगी। ये हमें सिद्ध करना है इस प्रमेय में। इस प्रमेय को सिद्ध करने के लिए हमें कुछ रचना करनी पड़ेगी, तो हम वो कर लेते हैं। केंद्र ओ को बिंदु ए से जोड़ें, तो केंद्र ओ को बिंदु ओ से जोड़ दिया हमने, और केंद्र ओ को बिंदु बी से जोड़ें, केंद्र ओ और बिंदु बी को जोड़ दिया हमने। ठीक है, तो ये हमें रचना करनी थी इस प्रमेय को सिद्ध करने के लिए। उपपत्ति, अब हम इस प्रमेय को सिद्ध करते हैं त्रिभुज ओ एम ए और त्रिभुज ओ एम बी में। ठीक है, ये दोनों त्रिभुजों में, ठीक है, ओ एम बराबर ओ एम, ओ एम तो ओ एम के बराबर ही होगा क्योंकि ये उभयनिष्ठ है। ठीक है, ये भुजा है तो हमने लिख दिया एस साइड के लिए। एम ए बराबर एम बी, एम ए और एम बी बराबर हैं, ये हमें प्रमेय में दिया गया है। ठीक है, क्योंकि जीवा जो है वो समद्विभाजित हो रही है, भुजा है तो हमने फिर से एस लिख दिया साइड के लिए। ठीक है, ए ओ बराबर बी ओ, ए ओ और बी ओ आपस में बराबर है, क्यों? क्योंकि ये वृत्त की त्रिज्याएं हैं। ये भी भुजा है तो हमने लिख दिया एस। अब क्रम क्या होगा, तीनों भुजाओं का पहला पहला अक्षर पकड़ लेंगे, ठीक है, बाईं तरफ भी और दाईं तरफ भी। तो यहाँ से हम कह पाएंगे एस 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 नियम के द्वारा ओ एम ए सर्वांगसम होगा त्रिभुज ओ एम बी के। ठीक है, त्रिभुज ओ एम ए और त्रिभुज ओ एम बी आपस में सर्वांगसम होंगे, किस नियम से? एस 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 नियम के द्वारा। ठीक है, अब अगर ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो सी पी सी टी नियम से, मतलब कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं, तो सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण भी बराबर होंगे। तो उसी क्रम में कोण ओ एम ए बराबर क्या होगा, कोण ओ एम बी, कोण ओ एम ए और कोण ओ एम बी आपस में बराबर होंगे। इसे हम मान लेंगे समीकरण 1।
समीकरण एक लिख दिया हमने। अब आप देखिए कोण ओ एम ए धन कोण ओ एम बी, ये दोनों कोणों का योग कितना होगा 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों कोण क्या बना रहे हैं, रेखाखंड ए बी पर रैखिक युग्म, क्योंकि ये रेखाखंड ए बी के एक ही ओर स्थित दोनों सभी कोणों का या दोनों कोणों का योग है। और हमें पता है कि किसी भी रेखा के एक ही ओर के सभी कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री, किस नियम से, रैखिक युग्म से, ठीक है। अब ओ एम बी किसके बराबर है, समीकरण एक में देखिए ओ एम ए के बराबर, तो हम ओ एम बी की जगह क्या रख देंगे, कोण ओ एम ए, तो ये हो जाएगा हमारा कोण ओ एम ए धन कोण ओ एम ए बराबर 180 डिग्री। कोण ओ एम ए धन कोण ओ एम ए क्या हो जाएगा, दो गुणा कोण ओ एम ए, तो दो गुणा कोण ओ एम ए बराबर हो गया 180 डिग्री, तो कोण ओ एम ए बराबर कितना हो जाएगा 180 डिग्री बटा दो, ठीक है, दो से भाग देंगे 180 डिग्री में तो ये कितना आ जाएगा 90 डिग्री, तो कोण ओ एम ए हमारा कितना आ गया 90 डिग्री। समीकरण एक में देखिए कोण ओ एम ए किसके बराबर है, कोण ओ एम बी के, तो कोण ओ एम बी भी कितना आ जाएगा हमारा 90 डिग्री, ये कोण ओ एम बी भी आ गया हमारा 90 डिग्री, ठीक है। तो अगर कोण ओ एम ए और कोण ओ एम बी दोनों 90 डिग्री हैं, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ओ एम जो है जीवा ए बी पर लंब है, ओ एम जो है जीवा ए बी पर लंब है। और हमें इस प्रमेय में यही सिद्ध करना था कि वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। यहाँ वृत्त के केंद्र से जो रेखा खींची गई वो कौन सी है, ओ एम, और जीवा है ए बी, तो ओ एम लंब है ए बी पर, यही हमें सिद्ध करना था। तो हम कह सकते हैं इति सिद्धम।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।